आज हम लोग ठीक होंगे मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ आज हम लोग जा रहे थे अफ्तारी पे तो मैंने सोचे क्यों ना मैं अपने यूट्यूब फैमली के साथ अपना व्लॉग शेयर करूं और मैंने यह चोटी-चोटी क्लेप्स आप लोगों के लिए बना ली थी और असर क्यों आज है और अफ्तारी में हम ने बहुत डिलीशियूस चीजें खाई और नमास पड़ी और बस ऐसे ही सब कुछ चलता रहा आप लोग बताया है आप लोग ठीक है आप लोग ने इत की शौपिंग कर ली है और इंशाला आने वाले वाले वक्त में बहुत जादा मज़ की व्लॉग जाएंगे बहुत डिफरेंट डिफरेंट सी रैसिपी जाएंगी वहां मैं आपको दिखाऊंगी कि इस तरीके से जो है वो क्या कहते हैं क्या हम लोग कैसी ही सेलिबेट करते हैं हम लोग कैसी मैनाते हैं और यह जो है अब मैं बना रही थी क्रीमी पास्ता मैं पास्ता बनाना बहुत ज़्छाए कर सकते हैं और आप उनको रेस्टोरेंट जैसे खाना घर पे बच्छों को बना के पदें बचे जो हैं वह नहीं अच्छा इसके लिए इससे पहले एक साइट पानी में पास्ता डाल चमच नमक और ऐसना कीना डाल उलकिंग आपने ज़से तरीके से बोल करने ना दूसरी तरफ आपने कडाई ले… डाल देना है और जियसे और बच सब्स sinners के अथ निए जैसे, करते बचे और आप जयसे यह तियूआ जासि इस पुष्ण राइए, शवलुक्तूम Don't बोका साथ ही मैंने इसके अंदर दो बड़े चमच दो टेबल स्पून मैंने इसके अंदर मैदे के आड़ कर देने हैं और जैसे ही आड़ करने हैं आपने साथ ही इसके चमच घुमाना तक इसके अंदर कोई लंज ना बने कोई वो ना बने क्या कहते हैं क्या कहते हैं कोई में दिखाऊंगी व्लॉग में दिखाऊंगी कि हम लोग अपनी चांद रात कैसे सेलिब्रेट करते हैं अपनी बचों की इत की शॉपिंग भी दिखाऊंगी और साथ ही आपने इसके बाद दो बड़े एक कप जो है बड़ा एक फुल कप जो है आपने दूद एड़ कर देना और दूद एड़ करने के बाद फूरान आपने इसको हिलाना है और बस यह जटपट बन जाएगा अचाहिए दूद का हसाब आपने इस तरीके से रखने क्योंकि अगर आपने फुल पैकेट पास्ता बनाना है तो आपने पूरा भर के कप डालना है क्योंकि हमने इसकी सौर बनानी है लेकिन अगर आपने आदा बनारे हैं आदा पैकेट बनारे में इसका पास्ते का तो पिर आपने हाफ कफ ऑलड़ डाव दूद डाला है इसके साथ ही मैंने एक चमच नमक डालना है ऐख स्थोड़ा चाह और गयनों डालना है ऐसके आप रिज़ने आप एडिशनल जो है वो चिकन पॉडर है यह कोई और का कुछ है आप वो भी आइड करने से आपका टेस्ट डिवाल पोजेगा और दूसरी साइड में मैं थोड़ा सा बोनलेस गोश्ट लिया उसको अधरक लसन में सौटे किया और उसके अदर चिकन तिका मसाला डाल देना हो बिलकुल आप तो आपने उसको एक साइड पर रहे और फिर इन तीने चिज़ों को सेमबल कर देना है और जैसे यह थीक होगा जो पास्ता हमारा थिक होगा इसकी सॉस में हो सॉस बन जगे इसको बहुत ज़द आपने गाडा नहीं करना तो बहुत ज़दा गाडा करेंगे तो वह खाया न मैंने इसके अंदर थोड़ी सी एक कैपसी कम और एक कैरेड भी डाल दी है ठीक है और ताकि ये मज़े से भंज़ और बहुत डिलेशिस ना मेरे बच्चों ने बहुत ज़दा शोक से खाया बहुत एंजॉय करके खाया और अब जो उसके बाद एक और बायाद मैं आप से शेय जैसे ही हो जाएगा गल जाएगा सॉफ्ट हो जाएगा ठंडा पानी आपने डाल देना यह इसकी एक टेप होती है तक कि जो के पास्ता हो बिल्कुल भी ना जुड़े और जैसे ही सॉस मेरी थोड़ी सी थी कोई मैंने यह पास्ते स्मैट कर दिए उसको अच्छी तरीके से लाया है और इसी के अंदर मैंने चिकन भी सामिल करते हैं अब आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगेगी दिस इस अफ़